हेलो एवरीवन, jaihind, जय भारत। nda का रिजल्ट आ गया है और आप सबका रिजल्ट उम्मीद है कि बहुत अच्छा आया होगा। इम्पीटस का रिजल्ट इस बार भी बहुत अच्छा आया है और अब समय है कि हम अगेन ssb की प्रिपरेशन करें और वो सभी बच्चे जिनका किसी कारण से, चाहे मैथ्स या जीएटी की वजह से nda का एग्जाम नहीं निकल पाया है, निराश ना हो, अप्रैल के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट करें। क्या करना होगा, ssb की प्रिपरेशन कैसे करनी है, nda की प्रिपरेशन कैसे करनी है, मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा ssb की। ssb आप सभी जानते हैं कि एक ऐसा प्रोसीजर है जहां पर रिजेक्शन रेट बहुत हाई होता है। तो ऐसे में हमारे लिए बहुत छोटी-छोटी बारीकियां समझना जरूरी होता है कि किन-किन बातों का हम ध्यान रखें। 5 डे प्रोसीजर है, आप भी जानते हैं कि कई बच्चे स्क्रीन आउट हो जाते हैं या कॉन्फ्रेंस आउट होते हैं। इन सबसे कैसे बचा जाए, अपने आप को कैसे तैयार करें। इनफैक्ट ssb मतलब आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी है, फिर भी एक सही डायरेक्शन, सही गाइडेंस बहुत कुछ बदल देता है। तो अभी मेरे बाद अभिषेक सर ssb का पूरा एक प्रोसीजर आपको बताएंगे। हम लोग थर्ड ऑफ जनवरी से ssb का एक बैच चालू कर रहे हैं और ये 15 दिन का बैच रहेगा। और इस 15 दिन के बैच में डे 1 से, मतलब आपको किस ढंग से रिपोर्ट करने से लेके एंड तक वन बाय वन छोटी-छोटी डिटेल बताएंगे। तो वो अभिषेक सर आपको पूरा बताएंगे। पर ये ssb बैच मैं बिल्कुल श्योर हूं कि अगर आप अटेंड करते हैं तो आपको इसका फायदा मिलेगा। इसको कैसे अटेंड कर सकते हैं, दो तरीके। नंबर 1 कि आप भोपाल आके क्लासरूम के साथ अटेंड कर सकते हैं। उस केस में अगर आप भोपाल आते हैं तो 15 डे का आपको स्टे यहां पर रहेगा, तो स्टे के लिए आपको टेंशन नहीं रहना। इम्पीटस के हॉस्टल से टाइप से आप सीधे अपने लगेज के साथ आएंगे और हॉस्टल में रुकेंगे, बॉयज और गर्ल्स दोनों, क्योंकि गर्ल्स के लिए भी पॉसिबिलिटी है। आप किसी भी तरह की ssb, चाहे वो nda से रिलेटेड हो, टीईएस का हो या फिर सीडीएस का हो, एपकैट का हो, अगर आपके ssb interview कॉल है या nda अभी निकला है तो आप लोग बिल्कुल आ सकते हैं। और किसी कारण से आप नहीं आ पा रहे हैं तो आप इस ssb के बैच को ऑनलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं। और ये 15 दिन में एवरी डे क्या-क्या पढ़ाया जाएगा ये अभिषेक सर आपको डिटेल में बताएंगे। इसके अलावा जिन बच्चों का nda 2 नहीं निकला है और nda 1 के लिए एलिजिबल है, उन सभी बच्चों को मैं बोलूंगा कि फिफ्थ ऑफ जनवरी से nda का भी न्यू बैच स्टार्ट होगा, जो कि ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों हो सकता है। अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन ज्वाइन करेंगे, उसका भी हम लोग ओपन कर देंगे। और अगर आप ऑफलाइन करना है तो क्लासरूम के लिए आना होगा, उसका भी सेम प्रोसेसर है कि आपको भोपाल आना है, हॉस्टल फैसिलिटी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप लोग ध्यान रखिए। और बाई चांस अगर आपका nda अटेम्प्ट खत्म हो गया है तो कोई बात नहीं, देखिए अगर डिफेंस में जाने का सपना है तो वो कभी खत्म नहीं हो सकता, तो आप सीडीएस के लिए तैयार करिए अपने आप को। और सीडीएस का जब न्यू बैच अनाउंस, आ, हम लोग स्टार्ट करेंगे तो आपको जरूर बताएंगे। तो अभी मैं अभिषेक सर को बुलाऊंगा जो आपको ssb का पूरा प्रोसीजर बताएंगे। थर्ड ऑफ जनवरी से हम स्टार्ट करेंगे, 18 जनवरी तक चलेगा। इस दौरान हम लोग क्या-क्या चीजें कवर करेंगे, कैसे कवर करेंगे, वो सारी डिटेल आपको बताएंगे। तो आप ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर भी है, अभिषेक सर भी नंबर दे देंगे। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप लोग हमसे बात कर सकते हैं। तो अभिषेक सर, आप बच्चों को बहुत डिटेल में, क्योंकि कई लोगों के मन में होता है कि ssb पता भी होता है 5 डे, पर वो बहुत छोटी-छोटी चीजें होती हैं कि स्टोरी में क्या है, कहीं याद किया हुआ तो नहीं है, तो वो सारी चीजों को आप बच्चों को बताइए, जिससे अगर उनका मन है तो वो ज्वाइन करने के लिए आ सके।
jaihind एवरीवन। तो आप सभी लोगों का रिटन एग्जामिनेशन का रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर हो गया है। nda एग्जामिनेशन का रिजल्ट जो है वो ऑलरेडी यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया गया है और मोस्ट प्रोबेबली इस वीक में जो है वो आपके सीडीएस एग्जामिनेशन का रिजल्ट भी आ जाएगा। कई सारे और भी एग्जामिनेशन के फॉर्म आपने भरे हुए हैं, जैसे टेक्निकल एंट्रीज होती हैं, ten plus two T E S, navy tech, उसके बाद ग्रेजुएशन बेसिस पे अगर हम जाएंगे तो T G C, S S C tech, N C C special entry, territorialarmy के भी ssb जो है वो यहाँ पर स्टार्ट होने वाले हैं। तो एक्चुअली मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि ये ssb का एक पूरा का पूरा टाइम पीरियड है जो यहाँ पर चल रहा है और आप में से कई सारे एस्पिरेंट होंगे जो अपनी ssb की प्रिपरेशन यहाँ पर करना चाहते हैं। तो इसी ssb की प्रिपरेशन को कैसे हमें आगे बढ़ाना है, है ना, मतलब कौन-कौन सी चीजें हैं जो हमें यहाँ पर कवर करनी है, उन सब चीजों को इंक्लूड करते हुए एक सेशन मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करूंगा, जिसमें मैं आपको पूरी ssb प्रोसीजर के बारे में बताऊंगा कि ssb में क्या-क्या चीजें होती हैं, स्क्रीनिंग टेस्ट क्या होता है, उसके बाद कौन-कौन से टेस्ट होते हैं, पर्सनल इंटरव्यू किस तरीके से होता है, ये सारी चीजें आपको इस सेशन में कवर हो जाएंगी। उसके बाद जैसा कि सर ने बताया है कि हमारा एक ssb का Course जो है वो यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है, ठीक है, जिसका नाम है preparation tool kit for ssb interview. तो ये preparation tool kit for ssb interview है क्या, मतलब इस टूल किट में आपको क्या-क्या चीजें सीखने को मिलेंगी और किस तरीके से हम इस सेशन को यहाँ पर आगे बढ़ाएंगे, ग्राउंड टास्क किस तरीके से यहाँ पर होंगे, वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको बताऊंगा, जो कि आपके लिए जानना बहुत जरूरी है अगर आप ट्रू एस्पिरेंट है और अपनी ssb की प्रिपरेशन को यहाँ पर करना चाहते हैं। ठीक है, तो मेरा नाम है अभिषेक पांडे और मैंने अपनी लाइफ में 27 ssb interview दिए हैं। तो अपने एक्सपीरियंस के थ्रू मैंने जो भी चीजें यहाँ पर सीखी हैं और जो भी चीजें मैं आपको बता सकता हूँ वो इस पर्टिकुलर Course में मैं आपको बताऊंगा। इसमें जो भी चीजें मैं डिस्कस करने वाला हूं, अगर आप इसको हूबहू उसी तरीके से इंप्लीमेंट कर देंगे तो आपकी परफॉर्मेंस जो है वो बहुत अच्छी निकल कर सामने आएगी और ये बात इंश्योर करेगा आपका रिकमेंडेशन। तो हम इस पर्टिकुलर सेशन में ये जानेंगे कि यहाँ पर ssb क्या होता है, है ना, ssb किस किस को देना होता है, ये सारी चीजें हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहली बात यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि अगर मान लीजिए चाहे वो आपका आर्मी हो, ठीक है, मैं यहाँ पर एक शब्द लिख देता हूं डिफेंस फोर्सेस, ठीक है, तो आप इस डिफेंस फोर्सेस में अगर हम देखेंगे तो हर एक चीज आपकी इंक्लूडेड है। ठीक है, चाहे वो आपका रिटन एग्जामिनेशन वाली ssb हो, चाहे वो आपकी डायरेक्ट एंट्रीज हो, चाहे वो आर्मी की हो, चाहे वो नेवी की हो, चाहे वो एयरफोर्स की हो, ठीक है, सभी की सभी ssb में यहाँ पर क्या है कि आप ऑफिसर बनोगे और डिफेंस फोर्सेस में अगर आपको ऑफिसर यहाँ पर बनना है तो एक बात ये ध्यान रखना है कि आपको ssb देना पड़ेगा, ठीक है। ssb जो होता है वो टोटल 5 दिन का प्रोसेस यहाँ पर होता है, ठीक है। कहीं पर वो 4 दिन में भी हो जाता है, कहीं पर भी 6 डेज भी लगते हैं, वो डिपेंड करता है कि आप कौन सी ssb यहाँ पर देने गए हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आप पायलट एंट्री के लिए गए हो, ठीक है, एयरफोर्स में, तो उसमें एक दिन जो है वो आपको ज्यादा लगेगा क्योंकि उसमें आपका सीपीएसएस जो टेस्ट होता है वो भी आपको देखने को मिलेगा। मोस्ट प्रॉब्ली हम ये कह सकते हैं कि 5 दिन जो है वो यहाँ पर ssb आपका होता है, जिसमें आपका स्क्रीनिंग टेस्ट भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, जिसको हम पीपीडीटी टेस्ट भी यहाँ पर कहते हैं, ठीक है, उसमें ओआईआर टेस्ट वगैरह ये सब चीजें होती हैं। उसके बाद फिर हम इसका जो रियल ssb होता है वो वाला पार्ट आप देख सकते हैं। फिर कॉन्फ्रेंस वाले दिन आपका रिजल्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद मेडिकल्स होंगे, मेरिट आएगी, है ना, फिर आप जो भी एकेडमी के लिए सिलेक्ट हुए हैं वो एकेडमी आप यहाँ पर ज्वाइन करोगे। तो ये पूरा का पूरा एक प्रोसेस होता है जो आपको देखना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको कुछ चीजें जो है वो यहाँ पर बताने वाला हूं, ठीक है, जिसको आपको अच्छी तरीके से नोट कर लेना है, ठीक है। मतलब आपको ये पता होना चाहिए क्योंकि आप में से कई सारे एस्पिरेंट ऐसे होंगे, जैसे हमारी बहुत सारी फीमेल एस्पिरेंट है जिन्होंने अपना nda एग्जामिनेशन इस बार क्लियर किया है, है ना, क्योंकि पहली बार nda एग्जामिनेशन फीमेल्स के लिए हुआ था। तो प्रोसेस होती क्या है, है ना, वो चीज समझना बहुत जरूरी है, तब आपको चीजें जो है वो अच्छी तरीके से यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। बाकी जो हमारा preparation tool kit for ssb interview का Course है, सर ने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है कि 3 जनवरी से हमारा ये बैच जो है वो स्टार्ट होने वाला है। इसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन मैं आपको लेटर जो है वो यहाँ पर बताऊंगा और आपको सारी चीजें जो है वो अच्छी तरीके से यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलिए, तो देखिए सबसे पहले हमको यहाँ पर ये देखना है कि ssb interview जो होता है, है ना, ssb interview की प्रोसीजर यहाँ पर क्या है। देखिए जो भी एस्पिरेंट है, ठीक है, चाहे उन्होंने सीडीएस एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया हो, nda एग्जामिनेशन यहाँ पर क्वालिफाई किया हो, कोई भी एग्जामिनेशन अगर आपने क्वालिफाई किया है, ठीक है, आईनेट हो गया, एफकैट हो गया, या आप किसी रिटन एग्जामिनेशन के थ्रू नहीं जा रहे हो, आप डायरेक्टली आपका ssb का कॉल आया है, तो आपको यहाँ पर क्या है कि ssb interview जो है वो यहाँ पर देना होता है, ठीक है। बिना ssb interview दिए कोई भी ऑफिसर यहाँ पर नहीं बनेगा, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, कई सारी यहाँ पर जो डायरेक्ट एंट्रीज होती हैं, ठीक है, जैसे टीएस हो गया, एनसीसी, आईनेट, टीजीसी, यूईएस, एसएससी टेक वगैरह, ये सब एंट्रीज के लिए भी ssb सेम होती है। मतलब कई लोगों को ये लगता है कि nda की ssb अलग होगी, है ना, और CDS technical JAG entry NCC उनकी ssb अलग होगी, तो ऐसा कुछ नहीं होता। वो केवल आपके इंटरव्यू में कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो अलग-अलग आ जाते हैं, बाकी सब चीजें जो है वो यहाँ पर आपको सेम ही देखने को मिलेगी, ठीक है। Selected students then needed to appear for before a service selection board, जहां पर उनका इंटेलिजेंस और जो पर्सनालिटी टेस्ट होता है वो यहां पर आपको देखने को मिलेगा। जैसे ssb के बारे में हम जानते हैं, ssb किसी तरीके का एक यहां पर टेस्ट है और वो टेस्ट कैसा होता है वो आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर होगा। मतलब are you suitable candidate for armed forces whether it is navy, army, air force और इंडियन कोस्ट गार्ड, ठीक है। ये सब चीजें यहाँ पर होती हैं जिसको अलग-अलग तरीके से हम यहाँ पर चेक करते हैं, ठीक है। जैसे अगर आप ssb का मोटो भी यहाँ पर देखोगे ना, तो ssb का मोटो भी क्या है, ssb का मोटो होता है मनसा कर्मणा वाचा, ठीक है। ये तीन चीजें होती हैं। मनसा मतलब आपके मन में क्या है, ठीक है, कर्मणा मतलब आप किस तरीके से काम करते हो, और वाचा मतलब होता है कि आपको यहाँ पर किस तरीके से आप यहाँ पर क्या चीजें हैं जो बोल रहे हो, ठीक है। तो अगर जैसे मान लीजिए कि मैं मनसा के बारे में बात करूं तो मनसा मतलब जो आपका साइकोलॉजी टेस्ट होता है, ठीक है, उसके बारे में आप देख लीजिए। वाचा मतलब जो आपका पर्सनल इंटरव्यू होता है, और जो कर्मा होता है ये आपका जीटीओ टेस्ट, ठीक है। ये क्या होता है अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये सब चीजें जो है वो आपका यहाँ पर टेस्ट होता है और उसके बेसिस पे ये सारा का सारा काम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि आपने कि कोई भी रिटन एग्जामिनेशन यहाँ पर क्वालिफाई किया और आपका कोई भी जैसे मान लीजिए आपको डायरेक्ट इंटरव्यू का कॉल यहाँ पर आया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि आपके पास कुछ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जो आपके कॉल लेटर में लिखे रहेंगे, है ना, कि भाई ये सब कॉल लेटर में जो चीजें लिखी हुई है ये आपको लेकर जाना है। उसमें आपकी डेट लिखी रहेगी, उसमें आपका वेन्यू लिखा रहेगा कि आपको कहां पर ssb के लिए रिपोर्टिंग करनी है, और टाइम लिखा रहेगा कि किस दिन कितने बजे रिपोर्टिंग करनी है, ठीक है। तो अब यहां पर क्या है कि कोविड नाइनटीन के बाद, है ना, पहले क्या होता था कि कुछ ssb में ऐसा होता था कि वहां पर रिपोर्टिंग के अगले दिन स्क्रीनिंग टेस्ट होता था, लेकिन आजकल सारे ssb में, मतलब इस टाइम पर मैं अभी जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं इस टाइम पर सभी ssb में जिस दिन आपकी सुबह रिपोर्टिंग होती है उसी दिन आपका स्क्रीनिंग टेस्ट हो जाता है। तो उसको मैं यहाँ पर डे जीरो कह रहा हूँ, ठीक है। डे जीरो मतलब जिस दिन आपकी रिपोर्टिंग हुई। अब रिपोर्टिंग में क्या है कि देखो ये सारी चीजें यहाँ पर लिखी हुई हैं कि क्या होगा, है ना, किस तरीके से होता है। इन शॉर्ट में अगर आपको समझाऊं तो रिपोर्टिंग में दो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है। जैसे पहली चीज अगर मैं देखूंगा तो पहली चीज हो गया आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। जब आप ssb के लिए रिपोर्ट करोगे तो यहां पर जो आपके डॉक्यूमेंट वगैरह होते हैं वो सबसे पहले तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहां पर होगा। दूसरी बात अगर आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर आपका ओआईआर टेस्ट होगा, ठीक है। ओआईआर टेस्ट सिंपल कुछ नहीं होते, ठीक है। ओआईआर टेस्ट में आप ये कह सकते हैं कि वर्बल और नॉन वर्बल टेस्ट होते हैं, मतलब रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस होंगे वो आपसे यहां पर पूछे जाएंगे। और ओआईआर टेस्ट में क्या होता है कि ज्यादातर केस में अगर आप देखोगे तो 50 क्वेश्चंस होते हैं और इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको 30 मिनट्स का टाइम दिया जाता है। अब कई जगह पर क्या होता है कि 50 क्वेश्चन से ज्यादा भी आ जाते हैं, है ना, टाइम भी यहाँ पर कम हो जाता है, है ना, कहीं पर 40 क्वेश्चन भी होते हैं, लेकिन इन जनरल अगर हम बात करेंगे तो 50 क्वेश्चन के 30 मिनट्स में आपको सॉल्व करना रहेगा। और ओआईआर टेस्ट में ना आपको दो बुकलेट दी जाती है, मतलब दो टेस्ट आपके टोटल होंगे, है ना, 50-50 क्वेश्चंस के दो टेस्ट यहाँ पर होंगे बैक टू बैक, वो आपको देना होता है, ठीक है। फिर तीसरी जो चीज होती है उसको हम बोलते हैं पीपीडीटी, जिसको बोला जाता है picture perception and discussion test. इसमें क्या होगा, तीन चीजें होंगी। पहली बात आपको स्टोरी लिखनी है, है ना, स्टोरी राइटिंग आप यहां पर करोगे। दूसरी बात अगर हम देखेंगे तो इसका नरेशन आपको करना है, इंडिविजुअल नरेशन, आपने जो भी स्टोरी लिखी हुई है उसको नरेट करिए, और फिर आपका ग्रुप डिस्कशन यहां पर होगा, ठीक है। इसके बाद फिर आपका रिजल्ट आ जाएगा। जो लोग यहाँ पर स्क्रीनिंग को क्लियर करेंगे वो लोग अगले चार दिन के लिए यहाँ पर स्टे करेंगे और बाकी सब लोगों को घर यहाँ पर भेज दिया जाएगा, है ना। तो ये पूरी की पूरी प्रोसीजर होती है आपके स्क्रीनिंग के बारे में, ठीक है। मतलब आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेंगे, आपके पास डॉक्यूमेंट वगैरह है या नहीं है। दूसरी बात आपका ओआईआर टेस्ट होगा।
जिसमें वर्बल नॉन वर्बल जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है, और 50 क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे और 30 मिनट्स में आपको सॉल्व करना है। दो टेस्ट होंगे, है ना, मतलब 50-50 क्वेश्चन के दो बुकलेट आपको मिलेंगी। फिर पीपीडीटी यहां पर आपको देखने को मिलेगा, एक पिक्चर दिखा देंगे आपको, है ना, कोई भी पिक्चर, जैसे मान लीजिए कि इस तरीके की एक पिक्चर है आपके सामने, है ना, या आपको मैं यहाँ पर और अच्छे से समझाने के लिए ये बता देता हूँ, जैसे मान लीजिए कि ये पिक्चर आपको दिखाई गई, है ना, इस तरीके की एक पिक्चर है, इस पिक्चर को देखकर आपको स्टोरी लिखनी है, है ना, कि इस पर्टिकुलर पिक्चर से पहले क्या हुआ, what led up to the situation, what is current going on and what will be the future outcome. ये तीन चीजों के ऊपर 100 वर्ड्स में आपको स्टोरी जो है वो लिखनी होती है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद आपको ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया जाएगा, 15 15 16 16, डिपेंड करता है कि आप किस एंट्री में गए हो। अगर ज्यादा कैंडिडेट आएंगे आपकी एंट्री में तो बड़ा ग्रुप बनेगा, अगर रिटर्न एंट्री में गए हो तो छोटे-छोटे ग्रुप्स बनते हैं, फिर भी 14 से 15 लोगों का मिनिमम ग्रुप तो यहां पर रहते ही है। उसमें आपको एक मिनट का टाइम दिया जाएगा जिसमें you have to narrate your own individual story, है ना, मतलब जो भी आपने यहां पर स्टोरी लिखी है, है ना, मैंने अलग लिखी हो सकती है, आपने अलग लिखी हो सकती है, कोई दूसरे जो कैंडिडेट है उन्होंने अलग लिखी हो सकती है, तो उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए यहां पर क्या होगा कि आप ये कह सकते हैं कि स्टोरी आपको नैरेट करनी है, ठीक है। नैरेट करने के बाद सब लोग जब यहां पर नरेशन हो जाएगा तो फिर यहां पर क्या है कि आपको ग्रुप डिस्कशन करना है। ग्रुप डिस्कशन का मोटिव ये होता है कि आपके ग्रुप का एक फाइनल स्टोरी बनना चाहिए, मतलब जिसमें आप सभी लोग आपस में डिस्कशन करोगे और अपने ग्रुप का एक फाइनल स्टोरी जो है वो यहां पर बनाओगे, ठीक है। तो ये बात है। दूसरी बात, फिर इसके बाद क्या होगा कि ग्रुप डिस्कशन हो गया, फिर आप में से किसी एक को नॉमिनेट किया जाएगा कि भाई आप इंडिविजुअल स्टोरी अपने ग्रुप की नरेट कर दो। फिर आपको खाना वगैरह खिलाएंगे और खाना वगैरह खिलाने के बाद आपका रिजल्ट जो है वो यहाँ पर डिक्लेयर हो जाएगा और आप में से कुछ लोग जो है वो यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएंगे, कुछ लोग सिलेक्ट नहीं होंगे। तो मतलब मेरा अनुभव ये कहता है कि 10 से 30%, है ना, 10 से लेकर 30% जो है वो सिलेक्शन रेट आपको स्क्रीनिंग में देखने को मिलेगा, है ना। मतलब अगर हम बात करेंगे कि कितने परसेंटेज लोग यहाँ पर सिलेक्ट होते हैं तो सिलेक्शन रेट जो है वो यहाँ पर ऐसा देखने को मिलता है, ठीक है। कभी कई बार 10 लोग होते हैं, है ना, जैसे मैंने कई बार देखा है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ कि 100 लोग आए, 100 लोगों में से 10 लोगों को इन किया, है ना, कई बार 20 भी हो जाते हैं, कई बार 30 भी हो जाते हैं, डिपेंड करता है कि वहां पर कितने एसेसर यहाँ पर अवेलेबल है, कौन सी एंट्री के थ्रू गए हो, इन सब चीजों के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो एक बार जब आपका स्क्रीनिंग टेस्ट यहाँ पर हो जाएगा, वही सब लिखा हुआ है मैंने, ठीक है, ये सारे टेस्ट जो मैंने आपको अभी समझाए हैं उन्हीं सब चीजों के बारे में मैंने जानकारी ये प्रोवाइड करी है, ठीक है। इसकी पीडीएफ वगैरह जो है वो आपको मिल जाएगी, तो आप इसको देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उसके बाद फिर अगला जो टेस्ट होगा, जो लोग स्क्रीनिंग टेस्ट यहाँ पर क्लियर करेंगे, ठीक है, तो स्क्रीनिंग टेस्ट को क्लियर करने के बाद आपके ना अलग-अलग तरीके के फॉर्म आपको फिल करने हैं, ठीक है। तो अब फॉर्म में क्या है कि कई तो आइडेंटिफिकेशन फॉर्म वगैरह होते हैं, अलग-अलग तरीके की चीजें होती हैं, लेकिन उनमें से एक फॉर्म जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, जो होता है आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन क्वेश्चनर, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम पीआईक्यू फॉर्म के नाम से जानते हैं, ठीक है। जो आपका पीआईक्यू फॉर्म होता है, इसके बेसिस पे आपका इंटरव्यू जो है वो यहां पर देखने को मिलेगा, है ना, मतलब पीआईक्यू फॉर्म के बेसिस पे आपका इंटरव्यू होता है, ठीक है। तो पीआईक्यू फॉर्म वगैरह फिल करोगे सेम डे।
और उसके बाद फिर आपका साइकोलॉजी टेस्ट जो है वो स्टार्ट होगा। अच्छा, एयरफोर्स में क्या होता है, जब आप लोग एयरफोर्स की ssb देने जाते हो ना, जैसे एएफएसबी है, पाँच एएफएसबी हैं जहाँ पर एयरफोर्स के इंटरव्यू होते हैं। पहला तो देहरादून में हो गया, दूसरा मैसूर में हो गया, तीसरा जो है वाराणसी में, चौथा गांधीनगर में, और पांचवा जो लेटेस्ट बोर्ड ओपन हुआ है ये गुवाहाटी में ओपन हुआ है। वहाँ पर क्या होगा कि जिस दिन आपकी स्क्रीनिंग होगी ना, दोपहर तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, शाम को ही आपका साइकोलॉजी टेस्ट हो जाएगा। लेकिन बाकी नेवी और आर्मी में क्या होता है कि नेवी आर्मी में अगले दिन जो है वो आपका साइकोलॉजी टेस्ट होगा। साइकोलॉजी टेस्ट के बारे में अगर हम बात करेंगे तो चार टेस्ट होते हैं। पहला टेस्ट अगर आप देखोगे तो ये थीमेटिक परसेप्शन टेस्ट है, और दूसरा टेस्ट जो है ये आपका वर्ड एसोसिएशन टेस्ट है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा शॉर्ट में मैं आपको चीजें समझा देता हूं कि थीमेटिक परसेप्शन टेस्ट क्या होता है। थीमेटिक परसेप्शन टेस्ट में जैसे वो आपने एक पिक्चर देखी थी स्क्रीनिंग में, है ना, जिसको देखकर आपने स्टोरी लिखी हंड्रेड वर्ड्स की, उसी तरीके से अब आपको टोटल कितनी लिखनी है, इलेवन प्लस वन, ठीक है। इलेवन में तो क्या होगा कि कुछ पिक्चर आपको दिखेगी, है ना, मतलब जो पिक्चर्स वगैरह अवेलेबल होती हैं वो आपको दिखेंगी, और एक जो है यहाँ पर वो क्या होगा, एक में जो है ये आपका ब्लैंक होगा, जिसमें कोई पिक्चर आपको नहीं दिखाएँगे, वो ब्लैंक ऐसे स्लाइड रहेगी और आपको उसमें ये बताना है कि भाई आप क्या लिखना चाहते हो, ठीक है। तो ग्यारह में पिक्चर रहेगी, एक जो रहेगा वो ब्लैंक रहेगा, है ना। तो इस पे आपको स्टोरीज लिखनी है। स्टोरीज देखने का जो पिक्चर टाइम रहता है वो थर्टी सेकंड रहता है और चार मिनट आपको टाइम मिलता है स्टोरी को लिखने का, है ना। तो ये पूरा का पूरा प्रोसीजर होता है और इस तरीके से ये पूरा का पूरा टेस्ट होगा। एक ही सिटिंग में पूरा टेस्ट होगा, है ना, मतलब इसमें गैप वगैरह नहीं मिलेगा, है ना। तो आपको पेन वगैरह अच्छे लेकर जाने हैं, पानी पीकर जाना है, वॉशरूम वगैरह होकर जाइएगा, क्योंकि एक सिटिंग में चार टेस्ट यहाँ पर होंगे। फिर उसके बाद अगला टेस्ट है जैसे वर्ड एसोसिएशन टेस्ट, ठीक है। तो मैं आप लोगों से ये पूछना चाहता हूं, जैसे क्या होता है कि अलग-अलग तरीके की जो है वो वर्ड्स दिए जाते हैं, है ना। जैसे मैं आप लोगों को एक वर्ड दे रहा हूं, आप लोग इसका कमेंट सेक्शन में जो है वो आंसर करिएगा, ठीक है। आप लोगों के मन में जो भी आए, है ना, आप लोग जो भी उस पर्टिकुलर वर्ड के बारे में आपकी खुद की फीलिंग हो उसके ऊपर आप एक सेंटेंस यहाँ पर लिखिएगा, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर क्या लिखा, जैसे मैंने यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा है, वर्ड लिखा है, उसका नाम है आर्मी, ठीक है। तो आर्मी के ऊपर सेंटेंस क्या लिख सकते हो आप, ठीक है, आप क्या मानते हो आर्मी को, ठीक है। वर्ड एसोसिएशन टेस्ट में क्या सेंटेंस लिखोगे वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो इस तरीके से टोटल जो है वो सिक्सटी वर्ड्स आपको दिखाए जाते हैं, ठीक है। टोटल सिक्सटी वर्ड्स यहाँ पर होंगे, जैसे आर्मी भी एक हो सकता है, और हर वर्ड के लिए पंद्रह सेकंड का आपको टाइम मिलेगा। उस पर पंद्रह सेकंड में आपको देखना है, जैसे प्रोजेक्टर चल रहा है ना, इसी तरीके से प्रोजेक्टर चलेगा वहाँ पर भी। तो पंद्रह सेकंड में आपको क्या करना है कि देखना है, सोचना है और लिखना है। तो इस तरीके से पूरा का पूरा ये डब्ल्यू ए टी जो टेस्ट होता है वो यहाँ पर कंडक्ट होगा, जो कि दूसरे नंबर का टेस्ट आपको साइकोलॉजी में देखने को मिलता है, ठीक है। फिर उसके बाद तीसरा टेस्ट होता है जिसको बोलते हैं सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट। इसमें आपको एक बुकलेट मिलेगी, है ना, ये प्रोजेक्टर पर नहीं होगा। इसमें क्या होगा कि एक बुकलेट मिलेगी और बुकलेट में जो है वो टोटल सिक्सटी एस आर टीज होती हैं, है ना, सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट, ठीक है। और इसके लिए जो आपको टाइम मिलेगा वो कितना होता है, वो थर्टी मिनट्स का यहाँ पर टाइम होता है। 30 मिनट में आपको ये 60 सिचुएशंस जो है वो यहाँ पर अटेम्प्ट करनी है। सिचुएशन जब भी मैं यहाँ पर कहता हूँ तो इसका क्या मतलब हुआ, फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए कि आप में से कई सारे लोग अभी अपने nda एग्जामिनेशन को नहीं क्वालिफाई कर पाए, ठीक है, तो एक एसआरटी आपके सामने ये आई कि मान लीजिए कि आपने अपना एग्जामिनेशन जो है वो क्वालिफाई नहीं कर पाए, है ना, तो अब आप क्या करोगे, तो अब आपको इसका आंसर देना है। तो देखिए जो एक अच्छा एस्पिरेंट होता है वो क्या करेगा कि भाई अपनी कमियों को देखेगा, है ना। हो सकता है कि पिछली बार आप सिलेबस नहीं खत्म कर पाए हो, है ना, या पिछली बार हो सकता है आपने ये कोशिश करी हो कि सारा का सारा सिलेबस हम यहाँ पर पढ़ेंगे, है ना, उसकी वजह से काफी प्रॉब्लम हुई, क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कर पाए, रिवीजन नहीं कर पाए, तो ये सब कारण होते हैं। तो ये शॉर्टकमिंग्स को आइडेंटिफाई करना, इसको रेक्टिफाई करना, ये एक सही एस्पिरेंट की जो है वो एक पहचान होती है। जो ये सब काम करेगा तो उसको डेफिनेटली यहाँ पर अपने अगले एग्जामिनेशन में जो है वो काफी हेल्प होती है। तो ऐसे 60 एस आर टीज हैं, उनको 30 मिनट्स में आपको अटेम्प्ट करना है। जैसे आप कहीं जा रहे थे, एकदम से सांप निकल गया आपके सामने, है ना, क्या करोगे आप, है ना, या फिर जंगल में गए आप, है ना, वहां पर कुछ लोगों ने आपके, अ, गन दिखा दी, आपको बोला कि सारा का सारा जो है पैसा दे दो, तो आप क्या करोगे। तो इस तरीके की अलग-अलग सिचुएशन रिएक्शन होती है जिसपे आपको रिएक्ट करना होता है। उसके बाद सेल्फ डिस्क्रिप्शन टेस्ट होता है, 15 मिनट का ये टेस्ट है और 15 मिनट में आपको 5 पैराग्राफ लिखने हैं, ठीक है। पहली बात, आपके पेरेंट्स जो है वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है, आपके टीचर्स आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है, और जो लोग वर्किंग होते हैं उनको बॉस का लिखना होता है, ठीक है। उसके बाद आपके फ्रेंड्स आपके बारे में क्या सोचते हैं, जो लोग वर्किंग है उनमें कुलीग आ जाएगा, और आप खुद अपने बारे में क्या सोचते हो, आपको सेल्फ ओपिनियन जो है वो यहाँ पर लिखना है, ठीक है। उसके बाद चौथा जो यहाँ पर होता है वो ये होता है कि भाई फ्यूचर में आप अपने आप को क्या देखना चाहते हो या कौन-कौन सी क्वालिटीज है जो आप अपनी इंप्रूव करना चाहते हो, ठीक है। तो इस तरीके के 5 पैराग्राफ होते हैं जो आपको यहाँ पर लिखने होते हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा तरीका होता है। और इसमें क्या होता है कि इसमें इस तरीके के 4 टेस्ट यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे। तो these tests are aim to gauge the psychological suitability of aspirant for the defence forces. तो उसका मानसिक यहाँ पर जो बैलेंस है वो किस तरीके से है, है ना, वो चीजों को किस तरीके से रिएक्ट करता है, उसका रिएक्शन कितना सही है कितना गलत है। जैसे वो बोलते हैं ना कि ssb में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो चेक होती है वो होती है 15 ऑफिसर लाइक क्वालिटीज, है ना। तो ये 15 ऑफिसर लाइक क्वालिटीज क्या है, है ना, ये सब भी हमको समझना पड़ेगा। तो ये सब चीजों के बेसिस पे आपको रिस्पॉन्स देना होता है और आप लोग इस तरीके का रिस्पॉन्स यहाँ पर देते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद अगली बात अगर हम करेंगे तो यहां पर क्या हुआ कि मैंने आपको ये बता दिया कि ये सब जो चीजें हैं ना, जैसे अगर आप देखोगे तो ये मैंने आपको डे 0 के बारे में बताया, ठीक है, जैसे ये रिपोर्टिंग वाला टाइम हो गया, ठीक है, डे 0, और उसके बाद डे 1 आपका स्क्रीनिंग हो गया, फिर डे 2 आपका साइकोलॉजी टेस्ट हो गया, डे 3 जो है वो यहाँ पर आपका जीटीओ होगा। जीटीओ मतलब ग्राउंड वाली चीजें, है ना, आपको एक ग्रुप में डिवाइड कर देंगे। ग्रुप जो है वो 6 लोगों से लेकर 12 लोगों का ग्रुप यहाँ पर बन सकता है। मिनिमम 6 लोग होंगे, मैक्सिमम 12, इससे ज्यादा नहीं होते। ज्यादातर केस में जो है वो आप देखोगे तो वो 10 लोग आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है।
तो डे थ्री में ग्रुप टेस्टिंग है। ग्रुप टेस्टिंग मतलब ग्राउंड पर आपको ले जाएंगे और आपके ग्रुप के साथ आपके, क्योंकि army is what, army is all about, ठीक है, टीम वर्क। अगर आप टीम में सही तरीके से काम नहीं करेंगे तो इंडिविजुअली आप कितना अच्छा काम करो, you are not suitable candidate, है ना। सिंपल सी बात यहाँ पर ये है, क्योंकि आपने देखा होगा, कई मूवीज देखी होंगी, वेब सीरीज देखी होंगी, उसमें आपने देखा होगा कि टीम की तरह काम करना बहुत जरूरी होता है। टीम की तरह अगर काम नहीं होगा तो फिर मुश्किल यहाँ पर बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है कि ये छह से बारह लोगों का ग्रुप बन जाएगा और इसमें टोटल नौ टास्क होते हैं, ठीक है। नौ टास्क जो देखने को मिलेंगे आपको, और ये जो नौ टास्क हैं ये आपके दो दिन में कंप्लीट होंगे, है ना। टू डेज में आपको ये कंप्लीट होते हुए दिखाई देंगे। जैसे पहला टास्क यहाँ पर दिया हुआ है ग्रुप डिस्कशन, ठीक है। अब ग्रुप डिस्कशन में नेशनल इवेंट भी यहाँ पर हो सकता है, ठीक है, और उसके बाद इंटरनेशनल इवेंट भी यहाँ पर हो सकता है। तो ये दोनों चीजें जो है ये आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी, ठीक है। नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट दोनों आपको देखने को मिलेगा, और कोई सोशल इशू वगैरह जो होते हैं वो भी आपको देखने को मिलेंगे। तो टोटल यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि दो ग्रुप डिस्कशन होते हैं, है ना। एक में नेशनल और इंटरनेशनल इशू के ऊपर हो सकता है और दूसरा वाला सोशल इशू, ठीक है। तो दो टॉपिक्स यहाँ पर आपको दिए जाएंगे back to back, some current events या सोशल इश्यूज के ऊपर, और ट्वेंटी से थर्टी मिनट्स में आपको डिस्कशन यहाँ पर करना है। फिर उसके बाद एक ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइज होती है, ठीक है। दूसरे नंबर पर जो टेस्ट होता है इसको हम मिलिट्री प्लानिंग भी बोलते हैं, ठीक है। आपके सामने एक मॉडल होगा, ठीक है, उस मॉडल में कुछ प्रॉब्लम्स होंगी, एक नैरेटिव होगा, ठीक है, जिसका कार्ड यहाँ पर रहेगा, उसको पढ़कर बता देंगे कि भाई ये सब चीजें इसमें लिखी हुई हैं, एंड आपको यहाँ पर प्लानिंग करनी है। तो इसमें कई प्रोसेस होती हैं, जैसे सबसे पहली बात तो होगा कि मॉडल को एक्सप्लेन करना, है ना। जीटीओ सर जो होंगे वो आपको मॉडल को एक्सप्लेन करेंगे, फिर नैरेटिव जो है वो उससे रिलेटेड एक कहानी आपको सुनाएंगे जिसमें ये लिखा रहेगा कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम है, किस तरीके की प्रॉब्लम है, है ना। उसके बाद वो जो नैरेटिव टास्क है वो आपको रीड करने को मिलेगा, ठीक है। फिर आपको जो चीजें हैं वो प्लान करनी है, है ना, मतलब प्लानिंग आप करोगे, और प्लानिंग इंडिविजुअल करने का टाइम जो रहेगा वो दस मिनट रहेगा। दस मिनट में आपको चीजें जो है वो यहाँ पर प्लान करनी है। फिर उसके बाद आप लोग ग्रुप डिस्कशन करोगे, ग्रुप डिस्कशन करके आपको एक फाइनल प्लान आपके अपने ग्रुप का बनाना है, और उसके बाद फिर यहाँ पर जो फाइनल नरेशन होगा आपके ग्रुप के बिहाफ में, एक पर्सन होगा आपके ग्रुप का, वो फाइनल नरेशन यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो ये पांच छह प्रोसेस होती है इसमें, ठीक है। तो ये ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइज आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पर ये काम होगा, ठीक है। फिर उसके बाद प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क होता है। प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क में मतलब इसमें ये मत समझिएगा कि लाइक इसमें कोई बहुत फिजिकल करना है, ठीक है, नहीं। आप जब ऑफिसर बनने जाते हो आर्म्ड फोर्सेस में तो सबसे ज्यादा जरूरी चीज जो होती है वो होती है आपका दिमाग, है ना, क्योंकि आपको क्या करना है कि ग्रुप है एक, उसको लीड करना है, तो आपका दिमाग जो है वो अच्छी तरीके से यहाँ पर चलना चाहिए। तो यहाँ पर क्या होता है कि नॉर्मल जो आपने फिजिक्स के लॉज पढ़े हैं ना, नॉर्मल जो फिजिक्स के लॉज होते हैं उनका प्रयोग करते हुए, है ना, मतलब फिजिक्स के लॉज का जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन होता है, है ना, या प्रैक्टिकल जो इंप्लीमेंटेशन है वो यहाँ पर अप्लाई करना है। आपको अलग-अलग तरीके के टास्क वगैरह दिए जाएंगे, है ना, ब्रिज वगैरह बनाना है आपको, है ना, आपको प्लान यहाँ पर करना है कि कैसे हम लोग क्रॉस वगैरह करेंगे, तो वो सब चीजें यहाँ पर होती हैं। तो ये सब आपको देखने को मिलेगा।
फिर ग्रुप ऑब्स्टिकल रेस में क्या होता है कि आपके ग्रुप, जैसे मान लीजिए कि आठ मेंबर का ग्रुप है आपका, ठीक है, तो एट मेंबर क्या करेंगे कि एक ट्रैक होगा जिसमें छह ऑब्स्टिकल्स आपको देखने को मिलते हैं, with the help of your group members you have to cross it, ठीक है। मतलब छह ऑब्स्टिकल्स जो यहाँ पर देखने को मिलेंगे, दीवार पर चढ़ना, यहाँ से कूदना, है ना, स्पाइडर वेब पर चढ़ना, तो ये सब चीजें करनी होती है। तो ये छह ऑब्स्टिकल्स होते हैं जिसको हम ग्रुप ऑब्स्टिकल रेस बोलते हैं। अच्छा, एक बात ये ध्यान रखिएगा, ये सब चीजें ना कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं है, है ना, मतलब कि इसके लिए ग्राउंड में जाना पड़ रहा है और ऐसा कुछ करना पड़ रहा है, नहीं। You have to be physically fit, है ना। रनिंग स्टार्ट करो, दो तीन एक्सरसाइज मैं आपको बता देता हूँ, रनिंग करो, पुशअप्स लगाओ और पुलअप्स करो। ये तीन चीजें भी अगर आप कर लोगे ना तो ये सब चीजें आपके लिए काफी आसान हो जाएंगी, ठीक है। जैसे प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क में जैसे मान लीजिए कि दस लोग थे, ठीक है, दस लोगों ने यहाँ पर परफॉर्म किया। हाफ ग्रुप टास्क में यहाँ पर क्या होगा, हाफ ग्रुप टास्क में अगर आप देखोगे तो इसमें क्या होगा कि ग्रुप डिवाइड हो जाएगा, पांच पांच लोगों का ग्रुप बना देंगे और फिर आपको यहाँ पर क्रॉस करना होता है। जैसे प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क में ना चार लेवल्स होते हैं, ठीक है, और इन चार लेवल्स को क्रॉस करने के लिए आप ये कह सकते हो कि जो चार लेवल्स यहाँ पर होते हैं इनको क्रॉस करने के लिए 45 मिनट्स का टाइम यहाँ पर दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर एक ही लेवल होता है और एक ही लेवल को यहाँ पर दोनों ग्रुप जो है वो यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे उसमें, और 15 मिनट में यहाँ पर उसको क्रॉस करना है। मतलब एक बार ये वाला ग्रुप परफॉर्म करेगा, एक बार दूसरा वाला ग्रुप परफॉर्म करेगा, इस तरीके से ये पूरा का पूरा आपका हाफ ग्रुप टास्क होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला टास्क देखिए। फिर उसके बाद अगला जो टास्क है ये है डे फोर, और इसमें यहाँ पर ग्रुप टेस्टिंग टू होगा, है ना। मैंने आपको बता दिया कि इसमें शुरू में छह टेस्ट होंगे, फिर तीन होंगे। तो जैसे लेक्चरेट होता है, लेक्चरेट मतलब एक्सटेम्परेज जैसा, आप एक कार्ड उठाओगे उसमें चार टॉपिक्स लिखे रहेंगे, उसमें से एक चूज करना है, तीन मिनट का टाइम आपको मिलेगा प्रिपेयर करने के लिए और तीन मिनट उसके ऊपर आपको बोलना है, ठीक है। तो ये टोटल तीन तीन मिनट का ये काम जो है वो यहाँ पर चलेगा, ठीक है। फिर इंडिविजुअल ऑब्स्टिकल होते हैं, दस ऑब्स्टिकल आपको गिवन होते हैं, तीन मिनट में आपको ऑब्स्टिकल क्रॉस करना है, ठीक है। मतलब ऐसा कुछ बहुत डिफिकल्ट नहीं होता है, ठीक है। अगर आपके बाजुओं में दम है, ठीक है, अगर आपके कंधों में दम है तो आप आसानी से कर सकते हो। एयरफोर्स का थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, लेकिन नेवी आर्मी का तो बहुत सिंपल। अगर आप फिजिकली फिट हो, रनिंग कर सकते हो, है ना, और आपके बाजुओं में दम है तो आसानी से ये सब चीजें आपकी कवर हो जाएंगी, ठीक है। फिर कमांड टास्क, कमांड टास्क में क्या होता है कि जैसे मैंने आपको अभी प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क के बारे में बताया, उसके बाद मैंने आपको हाफ ग्रुप टास्क के बारे में बताया। जैसे यहाँ पर दस लोग थे तो यहाँ पर पांच लोग थे। अब इसके बाद यहाँ पर कमांड टास्क आएगा। कमांड टास्क में आपको कमांडर बनाया जाएगा, है ना, इंडिविजुअली सबको बुलाया जाएगा, आपसे बात करेंगे जीटीओ साहब और भाई कहाँ से आए हो, है ना, क्या कर रहे हो पढ़ाई, तो ये सब चीजें आपसे पूछेंगे। उसके बाद आपको एक टास्क देंगे, वो टास्क परफॉर्म करना है। अच्छा, उस टास्क का कोई टाइम फिक्स नहीं होता है, है ना, वो डिपेंड करता है कि, अ, जीटीओ साहब आपसे कितना इंटरेस्टेड है आप में, है ना। अगर इंटरेस्टेड होंगे तो हो सकता है कि ज्यादा टाइम आपके साथ स्पेंड करें, है ना। अगर आप क्लियर कट फेल हो तो कम टाइम ही लगेगा। तो ये सब चीजें निर्भर करती हैं। तो ये हो गया आपका कमांड टास्क जो आपको देखने को मिल रहा है। और इसके बाद फिर एक आखिरी टास्क होता है जिसको बोलते हैं फाइनल ग्रुप टास्क, ठीक है। फाइनल ग्रुप टास्क मतलब पूरे के पूरे जो दस मेंबर है वो वापिस आ जाएंगे आपके साथ और एक लेवल आपको यहाँ पर परफॉर्म करना है, ठीक है। वही 10 से 15 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा, उसमें आपको क्रॉस करना है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा काम जो होता है ये आपका फाइनल ग्रुप टास्क में देखने को मिलता है। तो टोटल 9 टेस्ट होते हैं, है ना, मतलब जीटीओ साहब ऐसे होते हैं जो आपके साथ ज्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, ठीक है, 2 दिन का टाइम स्पेंड करेंगे वो, तो ये पूरे के पूरे 9 टास्क होंगे। फिर इसके बाद एक तीसरी टेक्निक होती है जिसको बोलते हैं पर्सनल इंटरव्यू। पर्सनल इंटरव्यू जो है वो टोटल आपका पीआईक्यू फॉर्म के ऊपर बेस्ड होगा, ठीक है। पीआईक्यू फॉर्म के साथ ही साथ आपके सब्जेक्ट वाले इंफॉर्मेशन भी आपसे पूछी जा सकती है, करंट अफेयर भी आपसे पूछा जा सकता है, डिफेंस फोर्सेस से रिलेटेड भी चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो चीजें होंगी वो किससे होंगी, वो आपके पीआईक्यू फॉर्म से होंगी, ठीक है। 40 से 45 मिनट का आपका इंटरव्यू का टाइम यहाँ पर होगा, वन टू वन आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। कई बार क्या होता है कि कुछ एसेसर दो लोग बैठे होते हैं ना, वो डिपेंड करता है, लेकिन आपका असेसमेंट केवल एक ही एसेसर करते हैं, ठीक है। तो 40 से 45 मिनट का टाइम यहाँ पर रहेगा और इसमें यू हैव टू आंसर, है ना, वन टू वन इंटरव्यू होगा, है ना, मतलब कर्नल रैंक के ऑफिसर जो रहेंगे वो आपका इंटरव्यू लेंगे। और जैसे अगर आप विंग कमांडर वगैरह एयरफोर्स में जाओगे तो विंग कमांडर भी हो सकते हैं, बोर्ड के प्रेसिडेंट भी हो सकते हैं, डेप्यूटी प्रेसिडेंट भी हो सकते हैं, इंटरव्यूइंग ऑफिसर भी हो सकते हैं, तो वो सारे लोग आपका इंटरव्यू लेंगे। तो अब ये फिक्स नहीं है, कई लोगों का इंटरव्यू 1 घंटे से ज्यादा भी हो सकता है, है ना, कई लोगों का इंटरव्यू 10 से 15 मिनट भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है, है ना, कैंडिडेट टू कैंडिडेट। तो इसलिए जैसे ही आपका साइकोलॉजी टेस्ट यहां पर कंप्लीट होता है, है ना, तो डे 2 3 4 जब भी समय मिलेगा आपका इंटरव्यू हो जाएगा। एयरफोर्स में क्या होता है कि एयरफोर्स में टाइम टेबल लगा होता है, इतने बजे आपका इंटरव्यू है। आर्मी और नेवी में क्या होगा कि कभी भी आपको बुला लिया जाएगा, आपका इंटरव्यू कर देंगे, ठीक है। तो ये बात आपको यहां पर ध्यान रखनी है। तो ये होता है पूरा ssb का प्रोसीजर। इसके बाद अगर हम यहां पर देखेंगे तो ये अगला जो यहां पर चीज होता है ये होता है आपका कॉन्फ्रेंस, ठीक है। कॉन्फ्रेंस में मतलब ये होगा डिस्कशन कि आर यू सुटेबल, ठीक है, मतलब इसमें क्या हो रहा है कि इसमें रिजल्ट की बात होगी। अभी तक जितने भी एसेसर आपने देखे वो कैसे थे, वो सिविल ड्रेस में थे, है ना, ऑफिसर वाली ड्रेस नहीं पहनी। अभी यहां पर क्या होगा, एक ऐसे यू शेप टेबल होगी, है ना, यहाँ पर प्रेसिडेंट बैठे हैं, डेप्यूटी प्रेसिडेंट बैठे हैं, सीनियर आईओ बैठे हैं, यहाँ पर जीटीओ सारे बैठे हुए हैं, ठीक है, यहाँ पर साइकोलॉजिस्ट बैठे हुए हैं, यहाँ पर एक चेयर रखी है जहां पर आप जाकर बैठोगे, ठीक है। फीलिंग आ रही है कि नहीं आ रही है? फीलिंग आनी चाहिए भाई साहब, है ना, फीलिंग नहीं आएगी तो कैसे काम बनेगा। तो ये चीज जो है ये आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो conference is what, conference is about results, है ना, कि क्या आपके अंदर वो पोटेंशियल है कि आपको ट्रेनिंग देकर हम एक अच्छा ऑफिसर बना सकते हैं, क्या आपने वो जो 15 ऑफिसर लाइक क्वालिटीज होती है, ठीक है, उनका प्रोजेक्शन किया है या नहीं किया। अगर आप प्रोजेक्शन करोगे तो आप सिलेक्ट होगे। आपने पहले कितने कारनामे किए हैं वो उतने मैटर नहीं करते हैं। मैटर क्या करता है कि 15 ऑफिसर लाइक क्वालिटीज जो रिक्वायर्ड होती हैं एक ऑफिसर में, ठीक है, क्या वो आपके अंदर है या नहीं है, ये चीज जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगी। तो इस बात को आपको यहां पर ध्यान रखना जरूरी है, ठीक है भाई। तो इस तरीके से रिजल्ट हो जाएगा। अब कॉन्फ्रेंस में जो सिलेक्शन रेट होता है ये डिपेंड करता है एंट्री टू एंट्री। अब जैसे मान लीजिए कि 20 लोग हैं, 20 लोगों में से एक भी सिलेक्ट नहीं हुआ, है ना, या एक ही सिलेक्ट हुआ, या 5 लोग सिलेक्ट हो गए, तो डिपेंड करता है कि आप कौन सी एंट्री के थ्रू यहां पर गए हो, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया। और उसके बाद यहां पर क्या होगा कि जो भी शॉर्ट लिस्टेड यहाँ पर एस्पिरेंट होंगे, मतलब जो सिलेक्ट हुए हैं उनका मेडिकल होगा, ठीक है। मेडिकल में पांच से छह दिन आपका मेडिकल है, ठीक है, पूरा शरीर आपका चेक कर लिया जाएगा, फीमेल एस्पिरेंट हो चाहे मेल एस्पिरेंट हो। तो इस तरीके से ये पूरी की पूरी प्रोसीजर होती है। फिर मेडिकल के बाद आपकी मेरिट आएगी, ठीक है, मेडिकल के बाद जो है ये आपका मेरिट आएगा, मेरिट के बाद आप एकेडमी पहुंचोगे, एकेडमी में फिर आप जितना भी समय रिक्वायर्ड होगा वो आप बिताओगे, ठीक है। उसके बाद फिर आपका कमीशनिंग हो जाएगी, मतलब आप आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में आपका कमीशन यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी ssb की प्रोसीजर होती है और ssb की जो प्रोसीजर है ना वो सेम होती है, है ना। अब यहाँ पर क्या है कि जितनी आसानी से मैंने ये चीजें आपको बताई है ना उतनी आसान है नहीं, है ना। मतलब क्या है कि इस प्रोसेस को अगर हम समझेंगे तो प्रोसेस जो है वो काफी डिफिकल्ट है, तो इसकी तैयारी करना बहुत जरूरी है। क्योंकि आज के टाइम पीरियड पर अगर आप देखोगे कोई ये कह रहा है कि नहीं मैंने कोई ssb की तैयारी नहीं करी, मैं तो ऐसे ही चला गया था ssb देने, मैं सिलेक्ट हो गया, मैं मानता हूं ऐसे लोग सिलेक्ट होते हैं, है ना, लेकिन ऐसे लोग ना बहुत सारे नहीं है कि बहुत सारे लोग आपको देखने को मिल रहे हैं जिनका सिलेक्शन ऐसे ही हो रहा है बिना तैयारी करे। आज के टाइम पीरियड पर आप देख ही सकते हैं कि कितना ज्यादा लोग इसके बारे में, कितने लोगों को अवेयरनेस यहाँ पर हो गई है, है ना, कितने लोग इसके बारे में जानने लगे हैं, तो लोग प्रिपरेशन यहाँ पर करते हैं। तो आपको भी प्रिपरेशन यहाँ पर करना पड़ेगा। तो प्रिपरेशन करने का सही टाइम यहाँ पर क्या है, देखो जब जागो तब सवेरा, है ना, आज करना है तो आज से ही स्टार्ट कर दो, है ना, आज से ही आपकी तैयारी होनी चाहिए। प्रॉब्लम यहाँ पर यह होती है कि हमें पता नहीं होता है कि हमें करना क्या है प्रिपेयर, है ना, मतलब किस तरीके से हमको प्रिपेयर करना है, सही डायरेक्शन यहाँ पर क्या हो। देखो अगर यहाँ पर क्या है कि सब लोग यही करना है तो हम भी यही करेंगे तो इससे काम नहीं बनने वाला है, ठीक है। काम कैसे बनेगा, you have to work on your own personality. जब तक आप अपनी पर्सनैलिटी को नहीं जानोगे, जब तक आपको अपनी कमियों के बारे में, अपनी स्ट्रेंथ के बारे में अवेयरनेस नहीं होगी, तो ssb में आप कुछ भी जाकर करो उससे कोई सिलेक्शन थोड़ा ना होगा। कई सारे कैंडिडेट को मैंने सुनते हुए देखा है कि लाइक हमने तो इतना अच्छा परफॉर्म किया था, है ना, और फिर भी हम सेलेक्ट नहीं हुए। देखिए आपका अच्छा परफॉर्म करना जो है वो इस बात का गारंटी नहीं होता है कि वो आप यहां पर सिलेक्ट हो जाओगे। सिलेक्शन की गारंटी क्या है कि जो चीज मैं चेक करने बैठा हूं आप मुझे वो दिखाओ, है ना, मैं वो चेक करूंगा। आपने गोल्ड मेडल जीता है नेशनल में, लेकिन 15 ऑफिसर लाइक क्वालिटीज नहीं आपके अंदर, तो मैं आपको सिलेक्ट थोड़ा ना करूंगा। तो this is very important thing. तो यही चीज हमको समझनी है और इसी चीज को समझाने के लिए, इसी चीज को बताने के लिए, ठीक है, मैंने यहां पर एक नया ssb का Course है जो यहां पर स्टार्ट किया है, ठीक है। तो शरद सर ने आपको बता ही दिया है कि यहां पर किस तरीके से जो है वो Course यहां पर चलने वाला है, उसकी कंप्लीट डिटेल जो है वो मैं आपको यहां पर बताता हूं ताकि आपको कोई डाउट ना रहे, ठीक है। चलिए, तो हमारा जो Course होगा ये preparation tool kit for ssb interview, एक एक छोटी छोटी माइनर डिटेल मैं आपको बता दूंगा। फिर भी अगर कोई डाउट होता है तो आप मुझे बता देना, ठीक है, कमेंट सेक्शन में लिख देना, I will personally answer. Preparation tool kit for ssb interview, starting date कब से स्टार्ट होने वाला है, 3 जनवरी, मतलब पहली क्लास जो होगी वो 3 जनवरी को यहां पर होगी, है ना, 3 जनवरी 2022, नया साल का गिफ्ट है आपका ये, ठीक है। 3 जनवरी 2022 को आपकी पहली क्लास जो है वो यहां पर होने वाली है, ठीक है।
अच्छा, ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा? देखिए दोनों चीजें हैं, ठीक है, ऑनलाइन भी है और ऑफलाइन भी है, ठीक है, दोनों क्लासेस आपको देखने को मिलेंगी। ऑनलाइन का टाइम क्या होगा सर? सुबह नौ बजे से, नौ बजे से ग्यारह बजे तक यहां पर क्लास होगी, दो घंटे की क्लास, ऑनलाइन क्लास होगी। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं इसी तरीके से मैं आपको पढ़ाऊंगा। उसके बाद ऑफलाइन वाली जो क्लास होगी वो कैसी होगी? वो होगी नौ बजे से एक बजे, चार घंटे की क्लास ऑफलाइन में मैं प्रोवाइड करूंगा, ठीक है, नौ से बारह, फिर बारह से एक, चार घंटे की क्लास ऑफलाइन में होगी, ठीक है। अब इसमें बोलेंगे सर ऑनलाइन वालों को दो घंटे पढ़ा रहे हो आप, ऑफलाइन वालों को जो है वो चार घंटे पढ़ा रहे हो, है ना, मतलब ऐसा क्यों कर रहे हो सर आप? देखो क्या होगा कि ऑनलाइन क्लास में जो है वो केवल मैं आपको बेसिक्स बताऊंगा, है ना, और जितनी भी क्लास में चीजें होती हैं वो डिस्कस करूंगा। ऑफलाइन क्लास का फायदा यहां पर यह होता है कि भाई ऑफलाइन क्लास में यहां पर लोग आए, मैंने यहां पर सर्कल बना दिया, मैंने बोला चलो एक ग्रुप डिस्कशन करेंगे, ठीक है, या मैंने किसी को खड़ा कर दिया कि खड़े हो भाई साहब, है ना, बताओ तुमने क्या लिखा है इसके ऊपर स्टोरी, मैंने कोई करंट अफेयर के ऊपर डिस्कशन करना स्टार्ट कर दिया। तो क्या होता है कि जो ऑफलाइन क्लास होती है ना, इसके ऊपर प्रैक्टिस जो है वो यहां पर हो जाएगी आपकी, ठीक है। कई बार क्या होता है कि हम बिस्तर में बैठे रहते हैं और मोटिवेट होते रहते हैं, है ना, लेकिन यहां पर क्या होगा कि ऑफलाइन क्लास में आपका मोटिवेशन मुझे दिखेगा, है ना, तो इससे क्या होगा कि इससे आपको समझ में आएगा कि मैं कैसा हूं, मेरे साथ जो दूसरे एस्पिरेंट यहां पर आए हुए हैं कि वो कैसे हैं। तो अब डाउट ये हो गया होगा कि सर आपने कंफ्यूज कर दिया है ना, मतलब मैं ऑनलाइन करूं कि ऑफलाइन करूं, ठीक है। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आप भोपाल आ सकते हो, है ना, impetus gurukul में आ सकते हो भोपाल, तो आप ऑफलाइन क्लास को ज्वाइन करो। ये मेरी रिकमेंडेशन है आप सभी को, है ना। You will see, जैसे मैं अभी पढ़ा रहा हूं आप मुझे देखोगे वहां पर, है ना, सामने, और काफी सारी चीजें आपको सीखने को मिलेंगी, एकदम मजा आ जाएगा, ठीक है। मैं पर्सनली आपको ये बात दावे के साथ कह रहा हूं। ऑनलाइन क्लास में क्या है कि अगर मान लीजिए कि नहीं आ सकते, मैं बहुत दूर रहता हूं, है ना, और सर नहीं हो पा रहा है पॉसिबल, कॉलेज के एग्जामिनेशन वगैरह भी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी तक मैं जितने भी मैंने अपने ssb के सेशन दिए, मेजोरिटी जो सेशन है वो ऑनलाइन सेशन है, ठीक है। मेरे अभी तक मैंने जब से पढ़ाना स्टार्ट किया है, ठीक है, टोटल जो है वो 26 कैंडिडेट जो है उनका ssb में रिकमेंडेशन हुआ है, ठीक है, 26 कैंडिडेट्स, ठीक है। अगर किसी को इसके बारे में कुछ जानना होगा तो मुझसे बताइएगा, मैं आपको जरूर बताऊंगा। अभी आप सभी को बताया कि एयरफोर्स की पासिंग आउट परेड थी दो दिन पहले, है ना, एएफ एयरफोर्स एकेडमी, तो वहां से हमारा एक कैंडिडेट जो है वो यहाँ पर पास आउट हुआ है, ठीक है। और AFTC Bangalore armed forces technical college, air force technical college जो है वहां से दो कैंडिडेट हमारे पासिंग आउट हुए, कमीशन हुए, ठीक है। मतलब छब्बीस कैंडिडेट अभी तक यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि नौ बजे से ग्यारह बजे तक ऑनलाइन क्लास होगी, फिर ग्यारह बजे से जो आगे का टाइम यहाँ पर होगा, ठीक है, एक बजे तक, वो यहाँ पर ऑफलाइन क्लासेस में भी होंगी। और जब ऑनलाइन क्लास में यहाँ पर पढ़ा रहूंगा तो ऑफलाइन क्लास भी चलती रहेगी, ठीक है, उसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है। समझ में आ गया सभी को? तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब अगली बात यहाँ पर यह है कि सर मतलब ड्यूरेशन क्या होगा? देखिए ड्यूरेशन जो है वो पंद्रह दिन का है, ठीक है। मतलब आप यहाँ से क्या करो, तीन तारीख से स्टार्ट है तो तीन चार पांच इस तरीके से पंद्रह दिन जो है वो आप यहाँ पर इंक्लूड कर लीजिए, ठीक है। उतने दिन यहाँ पर क्लासेस चलेंगी और याद रखिएगा संडे को क्लास होगी, ठीक है। संडे को छुट्टी मनाते हैं लेकिन ssb की क्लास में संडे की छुट्टी होती नहीं है, ठीक है, मैं देता नहीं हूँ, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा कि मैं आपके साथ जो है वो बहुत बातें करूंगा, बहुत सारी चीजें सिखाऊंगा, तो मैं ये नहीं चाहता हूं कि एक भी दिन का गैप मिले आपको, है ना। क्योंकि क्या होता है, ब्रेन वॉश करना होता है ना, तो ब्रेन वॉश करने में अगर एक भी दिन का गैप हो जाता है तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसीलिए क्या होगा कि संडे को भी क्लासेस होंगी, सो that आप पंद्रह दिन में अच्छे से चीजों को यहाँ पर सीख सके, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद यहाँ पर एक बात ये ध्यान रखिएगा कि सर जैसे मान लीजिए कि अब ऑनलाइन Course वाले आएंगे, है ना, तो सर हमारे Course की वैलिडिटी कितनी होगी? तो आपके Course की जो वैलिडिटी होगी ऑनलाइन aspirants के लिए, है ना, जो ऑनलाइन क्लास अटेंड करेंगे उनके Course की वैलिडिटी होगी दो महीने, ठीक है। दो महीने आप यहाँ पर Course को देख सकते हैं, वीडियो को प-, चला सकते हैं, ठीक है। फ्रॉम स्टार्टिंग ऑफ Course, मतलब तीन जनवरी से ये Course यहाँ पर स्टार्ट हुआ है, तो इसकी जो वैलिडिटी होगी वो तीन मार्च तक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, तीन मार्च दो हज़ार बाईस तक, ठीक है। उसके बाद वीडियोस जो है आपको नहीं दिखेंगे, ठीक है। ऑफलाइन स्टूडेंट्स को भी मैंने एक चीजें ये प्रोवाइड करी है। ऑफलाइन स्टूडेंट्स का क्या है कि कई बार मेरे पास कई चीजें होती हैं कि बोले सर आपने बता दिया है, कभी मान लीजिए कि उन चीजों को हम दोबारा रिवाइज करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, तो बड़ा अच्छा है यहाँ पर कि जो ऑफलाइन स्टूडेंट है ना उनको भी यहाँ पर ऑनलाइन वीडियोस का एक्सेस मिलेगा दो महीने के लिए, ठीक है। जो ऑफलाइन वाले स्टूडेंट्स हैं उनको भी ऑनलाइन वीडियोस का यहाँ पर एक्सेस मिलेगा दो महीने, आप भी यहाँ पर देख सकते हैं। कभी रिवीजन वगैरह करना हो तो आप उस चीज को भी कर सकते हो। तो दोनों फैसिलिटी है, ऑनलाइन वालों के लिए ऑनलाइन के लिए दो महीने की वैलिडिटी, ऑफलाइन वाले यहाँ पर आएंगे पंद्रह दिन पढ़ेंगे और दो महीने की वैलिडिटी इनको भी ऑनलाइन क्लास की भी मिल जाएगी। तो कभी कुछ रिवीजन वगैरह करना है तो वो सब भी चीजें आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, क्लास का स्ट्रक्चर क्या होगा सर, क्या क्या पढ़ाने वाले हो आप, है ना। देखिए फाउंडेशन क्लास, फाउंडेशन क्लास मतलब ssb है क्या भाई, है ना, ssb kya hai, है ना। उसके बाद माइंडसेट क्या चाहिए सर, अगर हमको ssb क्लियर करना है तो माइंडसेट यहाँ पर क्या लगेगा, ऑफिसर लाइक क्वालिटीज क्या होंगी, ठीक है। तो ये सब चीजें मैं आपको फाउंडेशन क्लास में कवर करूंगा। फिर उसके बाद थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट, जिसमें हम स्टोरी राइटिंग बोलते हैं ना। मैं क्या करता हूं, मैं पहले ना पीपीडीटी नहीं पढ़ाता हूं, है ना, पीपीडीटी पहले ही पढ़ा दूंगा तो कैसे काम बनेगा भाई। तो मैं क्या करता हूं कि पहले थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट जो है वो पढ़ाता हूं, स्टोरी राइटिंग, पहले स्टोरी लिखने की कला तो आ जाए आपको, है ना, फिर पीपीडीटी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। फिर उसके बाद ओआईआर टेस्ट और पीपीडीटी जो है वो हमारी अगली क्लास होगी। एक दिन ये हो गए, दो दिन, तीन दिन और ये चार दिन, ठीक है। तो चार दिन में हमने ये तीन टॉपिक कवर किए। फिर उसके बाद वर्ड एसोसिएशन टेस्ट, एक क्लास WAT के ऊपर मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। Situation reaction test, self description test के ऊपर दो क्लासेस रहेंगी, मतलब दो दिन में आपको क्लासेस देने वाला हूं। पर्सनल इंटरव्यू के ऊपर चार क्लासेस रहेंगी, है ना, मतलब चार दिन में आपको पर्सनल इंटरव्यू पढ़ाऊंगा। फिर उसके बाद ग्रुप डिस्कशन और लेक्चरेट के ऊपर एक क्लास यहां पर रहेंगी। ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइज जो है वो एक मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है।
ग्राउंड टास्क के लिए आइडियाज, एक दिन मैं आपको ग्राउंड पर भी लेकर चलूंगा, वहां पर मैं आपको जितने भी टास्क वगैरह होते हैं, कैसे होते हैं, क्या होते हैं, वो सब चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। फिर उसके बाद mock test and review of candidate, है ना, जैसे पूरा साइकोलॉजी टेस्ट हो गया एक बार, है ना, थोड़ा थोड़ा छोटा करके, मतलब वो बारह स्टोरी नहीं, थोड़ा छोटा छोटा करके हम एक पूरा टेस्ट करेंगे और जो भी कैंडिडेट्स होंगे अलग अलग, उनका पर्सनल मैं आपको एक असेसमेंट कार्ड जो है वो प्रोवाइड करूंगा, है ना, कि भाई आपने कैसा परफॉर्म किया, किस तरीके से परफॉर्म किया, क्या कमियां हैं, क्या इंप्रूवमेंट करने की जरूरत है, वो सब चीजें यहाँ पर होंगी। अच्छा, अब इसमें क्या होगा कि इसमें बीच बीच में ना प्रैक्टिस सेशन चलते रहेंगे, है ना। जैसे ऑफलाइन क्लास में कैसा होगा कि लाइक मैं आपको बोल दूंगा कि चलो जीडी करो, है ना, या स्टोरी पिक्चर दिखा दूंगा आपको, उसके ऊपर स्टोरी लिखनी रहेगी, तो इस तरीके की चीजें जो है वो होती रहेंगी। तो आप ये देख सकते हैं कि तीन दो पांच क्लास, सात ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, इस तरीके से ये पंद्रह सेशन जो है ये आपको देखने को मिलेंगे पंद्रह दिन, और हर एक चीज जो है वो मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। और भी कुछ चीजें मैं आपको बता देता हूं, ठीक है, जैसे जो भी टेक्निक्स वगैरह होती है ssb में, है ना, उनको मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में, unique manner, I must say unique तरीके से मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है कि मैं एक, है ना, बिग रिपीटर की जो यहाँ पर माइंडसेट होता है वो आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप तैयारी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद स्क्रीनिंग टेस्ट वगैरह जो है वो भी यहाँ पर कवर होगा, O I R, P P D T, psychology test, personal interview, G T O, conference वगैरह, ये सब चीजें कवर होंगी और ग्राउंड पर भी हम चलेंगे, ठीक है। उसके बाद Study Material आपको प्रोवाइड किया जाएगा, है ना, कि प्रैक्टिस वगैरह करना है, है ना। कई लोग बोलते हैं सर करंट अफेयर की बुकलेट दोगे कि नहीं दोगे, बिल्कुल देंगे भाई साहब, है ना, बिल्कुल चिंता मत करिए आपको, है ना, ऑनलाइन देंगे, है ना, ऑनलाइन आपको यहाँ पर करंट अफेयर की बुकलेट्स भी मिलेंगी। फिर आपके जो भी कंटेंट आप लिखोगे, है ना, और मॉक इंटरव्यू वगैरह आप देना चाहते हो, अगर आप उसी टाइम पर देना चाहोगे तो उसी टाइम पर मॉक इंटरव्यू कर लेंगे, बाद में देना चाहते हो तो बाद में भी कर सकते हैं। स्टोरी लिखोगे, कोई भी डाउट होगा वो सब मैं, आप मुझे पर्सनली मैसेज करोगे तो उसमें आपको चीजें मिल जाएंगी, ठीक है। उसके बाद व्हाट्सएप ग्रुप का एक्सेस आपको मिलेगा जिसमें दूसरे एस्पिरेंट भी रहेंगे, उनके साथ आप यहाँ पर डिस्कशन कर सकते हो, ठीक है। फाइनल फीडबैक भी जो है सभी इंडिविजुअल को दिया जाएगा। जो भी हमारा आखिरी दिन होगा पंद्रहवां दिन, उस दिन मैं सबसे बात करूंगा पर्सनली, जो भी डाउट्स वगैरह होंगे वो सब चीजें हम यहाँ पर कवर करेंगे, ठीक है। जो भी आपके डाउट हो वो भी आप बता सकते हो, ठीक है। चलिए, उसके बाद स्क्रीनिंग का Mock test भी होगा, साइकोलॉजी टेस्ट भी, GD, lecturette, group planning exercise वगैरह, ये सब चीजें भी हम आखिरी दिन यहाँ पर करेंगे, जिसके बेसिस पे आपका असेसमेंट यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, ठीक है। अच्छा, फीस स्ट्रक्चर यहाँ पर क्या है, तो फीस स्ट्रक्चर जो है वो ऑनलाइन Course की जो फीस है वो है सिक्स थाउजेंड, ठीक है। ऑफलाइन Course की जो फीस है वो है टेन थाउजेंड, और इसमें एकोमोडेशन के जो चार्जेस हैं वो एक्सक्लूडेड है, है ना। आप में से कई लोग होते हैं जो चाहते हो कि भाई अलग से हम रहें, है ना, हमको अलग से रहना है, तो आप अलग से भी रह सकते हो। अगर आपको लगता है कि सर हमारे हॉस्टल की व्यवस्था कर दीजिए, तो सर ने आपको बताया ही था, है ना, कि हमारे हॉस्टल के साथ टाई अप है, तो आप वहां पर आकर रुक सकते हो और आसानी से, मतलब आप ये मान लीजिए कि चार हजार तक में आपका पंद्रह दिन का जो स्टे है वो यहाँ पर खाना पीना रहना दोनों हो जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर क्या है कि आपको अगर और कोई डिटेल वगैरह चाहिए तो ये impetus gurukul dot com site आप जो है वो विजिट कर सकते हैं। आप impetus gurukul ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। ये मेरा पर्सनल नंबर है triple nine three zero four eight two eight two.
ठीक है। और ये सर का भी नंबर है, ऑफिस का नंबर भी आपको मिल जाएगा, आप वेबसाइट विजिट करिए। तो अगर आपको किसी भी तरीके की कोई डाउट होता है, है ना, तो आप इसमें जो है वो पूछ सकते हो, है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक है। मैं यहाँ पर अपना नंबर जो है वो यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। इसमें अगर आप कोई भी डाउट होता है इससे Course से रिलेटेड, है ना, या कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो, मैं आपको सारी डिटेल्स जो है वो यहाँ पर बता दूंगा और बाकी फिर जो भी क्लासेस वगैरह होंगी उनकी भी जानकारी आपको मिल जाएगी। मेरा पर्सनल जो यहाँ पर अनुभव कहता है वो ये कहता है कि कैंडिडेट जो है ना वो मेहनत करने वाले होने चाहिए, है ना, जो मेहनत करें और रास्ता जो है उनको सही दिखाना चाहिए। आज के टाइम पीरियड पर क्या है कि अगर आपको एक बार सही रास्ता दिख गया और आपके अंदर ये जज्बा है कि भाई आप मेहनत करोगे, तो मुझे नहीं लगता कि मेरी क्लासेस जो है उससे आपको प्रोडक्टिव रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। क्योंकि मैं यहाँ पर ना आपको कोई जादू नहीं सिखाऊंगा, है ना, कि जादू हो जाएगा फिर रिकमेंडेशन हो जाएगा, है ना, ऐसा कुछ नहीं होने वाला और ऐसा होता भी नहीं है। आपको मैं रास्ता बताऊंगा कि आपको मेहनत किस तरीके से करनी है, है ना। तो मैं आप सभी लोगों का इंतजार करूंगा कि आप थर्ड जनवरी को यहाँ पर आएंगे, उससे पहले भी आ सकते हैं, ठीक है, मैं तो यहीं रहता हूं, आपको मिल जाऊंगा। तो थर्ड जनवरी 2022, ठीक है, नोट कर लो डेट, ठीक है। आप में से जो जो लोग ऑफलाइन में आ सकते हैं, मैं रिकमेंड करूंगा ऑफलाइन में आओ, है ना, क्योंकि ऑफलाइन में आपको समझ में आएगा कि आप कहां पर स्टैंड करते हो। जो लोग नहीं आ पा रहे वो लोग यहाँ पर ऑनलाइन क्लास में आ सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन क्लास में भी मैं उतने ही जज्बे के साथ आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो दोनों चीजें आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाली है। तो ये था आज का हमारा पूरा सेशन। आई होप आपको ssb के बारे में कई सारी चीजें जानने को मिली होंगी, है ना। फिर भी किसी तरीके का कोई डाउट रह जाता है, ये नंबर लिखा हुआ है मेरा, नोट कर लो इसको, सेव कर लो, है ना। और आप कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं, तो सारी चीजें आपको यहाँ पर समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो ये था आज का हमारा सेशन। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। किसी भी तरीके का डाउट होता है तो आप जरूर मेंशन करें, I will personally answer every questions जो भी आप पूछना चाहते हैं। और हमारा जो सेशन होगा उसमें हम मिलते हैं, तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, jaihind.